आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि किस तरह से Windows Login का Profile Picture कैसे चेंज किया जाता है तो Profile Picture हम किसे कहते हैं कि देख सकते हैं आप यह Profile Picture यह है आपका अगर Picture नहीं डालावा होगा तो वहाँ पे Blank आएगा अगर आपने Picture डाला है Profile में तो आपका Picture आएगा यह Profile Picture कैसे चेंज करना है इस वीडियो में देखेंगे सबसे पहले इसको Login कर लेते हैं मैं यहाँ पे Login कर लिया पासफ़ट वहाँ डाल देता हूँ एंटर कर देता हूँ ठीक है ना एंटर हो गया यहाँ पे जाएंगे Control Panel में यहाँ पे मैं लिख देता हूँ Control Panel ठीक है ना यह देखो Control Panel है Control Panel में जाएंगे तो उपर सबसे हमको दिखाई देगा यह देखो Option देख से पर इसको क्लिक करेंगे सबसे पहले क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखो User का Option आएगा आपको दिख रहा है आपको User Option इसको क्लिक करेंगे User Option आएगा यहाँ पे देखो User Accounts Option आ रहा है ठीक है ना क्लिक करेंगे अब यहाँ पे देख रहे हो Make Changes to My Account in PC Setting देख सकते हो Make Changes को मैंने क्लिक कर दिया अब जैसे मैंने क्लिक किया देखो यह Option खुल गया यह Option जैसे ही खुलेगा आपको करना क्या है यहाँ पे देख रहो यह यह Totamose का जो username दिखा रहा था वो यह है और यह Option blank है यहाँ पे तो मैं क्या करूँगा यहाँ पे मुझे picture डालना है मैं मैंने पास file एफ फोटो का मैं इसे क्लिक करता हूँ जैसे मैंने क्लिक किया देखो यह Option खुल गया अब मैं यहाँ पे मेरे folder में जाके मैं अपना एक फोटो ले लेता हूँ मैं यहाँ पे इसम जो मेरा फोटो है और मैंने यह क्लिक कर दिया आगे हां यहां पे यहां पे आने के बाद आप कुछ नहीं करना है आपको आपको save वगरगर ऑप्शन नहीं मिलेगे यह automatic save हो जाता है तो आपको save अलग से करने की जोरवत नहीं है अब मैं इसको बन कर देता हूँ यहां पे मैं close option कर देता हूँ और इसको भी बन कर देता हूँ, अब मैं यहाँ पे logout करता है, इससे मैं क्लिक करूँ गा, और यहाँ पे sign out देख तक 누शばी, sign out इसको क्लिक कर दिया हमाँ, यह sign out होगे, अब मैं इसको क्लिक करता हूं अब इसको click कर दिया 막ने, तोटा मोज आ गया देखो पहले फोटो नहीं था यह अब यह प्रोफाइल फोटो आ गया तो यह इस तरह से आप अपने प्रोफाइल का फोटो लगा सकते हो